Assalamualaikum, welcome back to my channel. aaj hum share krenge jarde की रेसिपी। देखिए कितना मज़े का बना है jarda, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और gyarvi Sharif का महीना है तो फिर न्याज के लिए jarda बनाना ज़्यादा हम लोग को पसंद आता है, तो आप इसे ज़रूर बनाइएगा। तो चलिए बनाते हैं। इसके लिए मैंने ये चावल भिगो दिए थे, एक बड़ी कटोरी लिया था मैंने, वो भिगो दिए थे, एक घंटे करीब भिगो लिए मैंने इसे। तो अब ये मैंने लिए हैं गैलेक्सी गोल्ड चावल, तो इनको उबालेंगे। इसके लिए मैंने ये पानी लिया है, इसमें सिर्फ कलर डालकर रख दिया था गर्म होने के लिए, तो इसे उबाल आने देंगे पानी में। ये देखिए पानी में उबाल आ चुके हैं अच्छी तरह से। अब हम इसमें चावल डाल देंगे, वही चावल जो मैंने भिगो कर रखे थे। अब इसको हम पकाएंगे, हमें जब तक पकाना है जब तक कि चावल पूरी तरह से नहीं पके, लेकिन उसे हल्का सा टाइट रहना चाहिए, इतना पकाएंगे। करीब 10 से 12 मिनट हो गए हैं, आप ट्रैक कर लेते हैं। अभी हल्का सा टाइट है, बस हम इतना ही पकाएंगे। तो अब गैस को बंद कर दूंगी और मैं चावल को ठंडा होने के लिए रख दूंगी। ये मैंने घी लिया है पतीले में, देसी घी लिया है। अब इसमें डाल देंगे काली मिर्च, सॉरी लौंग और हरी इलायची, ये दोनों चीज़ें डालेंगे। इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे 2 मिनट। फिर उसके बाद आधी चीनी डालेंगे, पूरी चीनी नहीं डालेंगे। तो मैंने चीनी डाल दी है। इसके बाद डालें चावल, चावल आधे ही डालेंगे। इसके बाद बची हुई चीनी है वो इसके ऊपर डाल देंगे। अब जो बचे हुए चावल हैं वो भी इसके ऊपर डाल देंगे। हम हमेशा इसी तरह से डालेंगे, jarda जब भी बनाएंगे तो इसी तरह से बनाइए, लेयर लगाइए। अब गैस को हल्की करके इसको दम पर रख देंगे बंद करके। करीब 5 से 7 मिनट के बाद मैं आपको खोल कर दिखाऊंगी। ये देखिए 5 मिनट हो गए हैं, चीनी की चाशनी बन गई है। हल्की गैस पर रखी थी मैंने इसे, हाई हीट पर बिल्कुल भी नहीं रखेंगे। देखिए कितनी सारी चाशनी हो गई है। अब इसको दम पर पका लेंगे जब तक कि प-, इसकी चाशनी जो है वो पूरी तरह से चावलों में ऑब्जर्व नहीं हो जाती, या फिर यूँ कहिए कि 15 से 20 मिनट लगेंगे। और इस दौरान हम 1 से 2 बार ही इसको मिक्स करेंगे, ज़्यादा मिक्स नहीं करना है। ये देखिए 15 मिनट हो गए हैं। अब मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए इसमें बिल्कुल भी चाशनी नहीं है और चावल बहुत अच्छी तरह से पक चुके हैं। हल्की से टाइट थे, अब टाइट बिल्कुल भी नहीं है, सॉफ्ट हो गए हैं। अब मैं ये dry fruits डाल दूंगी इसमें। मैंने यहाँ काजू, बादाम, किशमिश, नारियल डाला है, आपको जो पसंद हो आप वो डाल लीजिए। अब डाल देंगे इसके ऊपर खोया या फिर mava, जो भी आप बोलते हैं वो डाल देंगे इसके ऊपर। और मैंने गैस को बंद कर दिया है। अब इसे इसी तरह से रख देंगे ढककर करीब 10 मिनट के लिए। उसके बाद मैं आपको निकाल कर दिखाऊंगी। 10 मिनट हो गए हैं। ये देखिए अब मैं आपको दिखा रही हूँ jarda कितना अच्छा बना है। एक एक चावल अलग अलग है, बहुत अच्छा दिख रहा है। देखिए पास से दिखाते हैं आपको कितना अच्छा दिख रहा है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। इसे आप gyarvi Sharif की न्याज के लिए बनाइए, बहुत ही अच्छा बनता है। तो आपको रेसिपी कैसी लगी, पसंद आए तो अपने फैमिली फ्रेंड्स को शेयर कीजिए। फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। ओके बाय, अल्लाह हाफिज़।